अस्सलामुअलैकुम। Cloud computing के इस वीडियो लेक्चर सीरीज़ में मैं आपका खैर मकदम करता हूं। मैं हूं Muhammad Iqbal bhat. चलिए शुरू करते हैं। Introduction to cloud computing. आज के इस वीडियो में हम देखेंगे cloud computing का मतलब क्या है और इसके Benefits क्या है। फर्स्ट एक सिनेरियो लेते हैं एक लाइव मैच ब्रॉडकास्टिंग कंपनी का, तो इससे हम अंडरस्टैंड करेंगे कि cloud computing की ज़रूरत और अहमियत क्या है। सो, एक एग्जांपल लेते हैं हॉटस्टार का, और आप सब ये जानते होंगे हॉटस्टार एक वीडियो स्ट्रीमिंग कंपनी है जो कि online different kinds of videos जो है वो स्ट्रीम करती है। इनकी ऐप भी है, इनकी वेबसाइट भी है। तो अब इस हॉटस्टार के वीडियोस के रिलेटेड तो हम बात नहीं करेंगे, हम इनके जो ये लाइव मैच को ब्रॉडकास्ट करते हैं उनकी बात करेंगे। तो आप जानते हैं कि हॉटस्टार पे जो लाइव क्रिकेट मैच आते हैं वो ब्रॉडकास्ट होते हैं, चाहे नेशनल लेवल के हो चाहे इंटरनेशनल लेवल के हो, जैसे वर्ल्ड कप सीरीज़ हो, चैंपियंस ट्रॉफी हो या कोई और इंटरनेशनल क्रिकेट सीरीज़ हो, तो वो हॉटस्टार पे ब्रॉडकास्ट होते हैं और लाइव ब्रॉडकास्ट होते हैं। इसके अलावा डिफरेंट प्रीमियर लीग्स जो होते हैं, जैसे इंडिया में आईपीएल है, इंडियन प्रीमियर लीग, तो वो प्रीमियर लीग्स भी इस पे ब्रॉडकास्ट होते हैं। इसके अलावा जो फार्मूला रे कार रेसिंग डिफरेंट कंपटीशंस आते हैं वो भी इस पे लाइव ब्रॉडकास्ट होते हैं। तो अब हम इन अब लाइव टेलीकास्ट होने वाले प्रोग्राम्स की बात करेंगे। अब आप जानते हैं कि हॉटस्टार जो पिछले कुछ सालों में इनका जो ट्रैफिक है वो बहुत ही इंक्रीज़ हो गया है। तो ट्रैफिक इंक्रीज़ होने की एक एग्जांपल हम इससे ले सकते हैं कि पिछले साल 2019 में जो आईसीसी वर्ल्ड कप का फाइनल मैच हुआ था इंडिया वर्सेस पाकिस्तान, तो आठ घंटों में तीन सौ पैंसठ मिलियन लोगों ने एट अ टाइम इस मैच को देखा। तो इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि हॉटस्टार की ऐप पे कितना ट्रैफिक इस वक्त बढ़ा होगा जब तीन सौ पैंसठ मिलियन लोग एट अ टाइम इस ऐप के ज़रिए मैच को देख रहे थे। और इसके अलावा इनके रिपोर्ट के मुताबिक, ये जो मैं फिगर्स दे रहा हूँ ये हॉटस्टार का जो व्यूअरशिप रिपोर्ट है 2019 उसके मुताबिक उसके फिगर्स मैं यहाँ पे ला रहा हूँ। तो इनके जो वीडियोस की कंजप्शन आती है 95% वो मोबाइल फ़ोन्स के ज़रिए आती है। सो इसके लिए लोगों को लैपटॉप या किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मोस्ट ऑफ द पीपल जो भी हम देखते हैं वो आजकल मोबाइल फ़ोन के ही ज़रिए ये सारी services access करते हैं।
अब ये है पिछले चार सालों का पीक कंकरेंसी रिपोर्ट, उसका ग्राफ। तो इस ग्राफ में पिछले चार सालों में सबसे maximum at a time viewers कितने रहे हैं इस हॉटस्टार ऐप के। तो अगर आप देखेंगे आ, 2017 के वीवो आईपीएल के फाइनल में 4.7 million users at a time इस मैच को देख रहे थे। तो ये कंकरेंट है, यानी कि एक साथ इतने सारे लोग ऐप के ज़रिए इस मैच को देख रहे थे। तो 47 lakh people at a time देख रहे थे। अब एक ही साल में ये इंक्रीज हुआ 10.3 मिलियन, क्योंकि वीवो आईपीएल 2018 का जब फाइनल हुआ तो उस वक्त दस टेन पॉइंट थ्री मिलियन, करीब एक करोड़ से भी ज़्यादा व्यूअर्स इस मैच को ऑनलाइन देख रहे थे। तो इसका मतलब है 2017 के मुकाबले around to twice the rate जो आ, पिछले साल व्यूअर्स थे उससे डबल हो गए हैं, डबल से भी ज़्यादा। तो इन 2019 जो वीवो वीवो आईपीएल का फाइनल हुआ था उसमें 18.6 million users at a time इस मैच को व्यू कर रहे थे। और फिर जब हम बात करते हैं आईसीसी मैच की, और स्पेशली जब वो इंडिया वो वर्सेस न्यूजीलैंड था तो उस वक्त 25.3 मिलियन व्यूअर्स इस मैच को देख रहे थे। तो इस ट्रेंड के मुताबिक हम देख रहे हैं जब कोई खास इंपॉर्टेंट मैच होता है तो उस वक्त व्यूअर्स का काउंट जो है वो एक्सपोनेंशियली ग्रो हो जाता है। नॉर्मली हम देखते हैं कि थ्रू आउट द ईयर इतने यूज़र्स नहीं होते हैं। Throughout the year may be for example one million two million जो एवरेज में यूज़र्स है वो इस ऐप को व्यू करते हैं। लेकिन जब पीक आवर्स होते हैं, जब कोई खास कंपटीशन होता है तो उस वक्त बहुत ज़्यादा लोड बढ़ जाता है इस ऐप पे। तो इसका मतलब है इन पीक आवर्स पे जो servers पीछे से सपोर्ट कर रहे हैं इस ब्रॉडकास्ट को, उनकी कैपेबिलिटी बहुत ज़्यादा होनी चाहिए। तो ये फिगर्स दिखा रहे हैं। इसी तरह अगर आप देखोगे तो ये city wise log off timings है कि डिफरेंट सिटीज़ में थ्रू आउट द इंडिया किस टाइम पे लोग इस हॉटस्टार से लॉग ऑफ करते हैं। तो इसका मतलब है कुछ सिटीज़ में 11 से 12 बजे मिडनाइट लोग इसको बंद करते हैं इसको देखना, कुछ सिटीज़ में 12 से 2 बजे तक और कुछ सिटीज़ में तो 2 बजे से भी ऑनवर्ड्स, तो ये रात के 2 बजे है उससे भी ऑनवर्ड्स लोग इस हॉटस्टार ऐप को देखते हैं। तो इसका मतलब है 24 आवर्स इस ऐप पे लोड रहता है। कुछ पीक आवर्स आते हैं जब कोई ख़ास सीज़न होता है, तो रेस्ट ऑफ द ईयर जो है उसमें इनका इतना लोड नहीं होता है। नाउ यहाँ पे हम देखेंगे कि इस हॉटस्टार कंपनी को क्या प्रॉब्लम्स यहाँ पे दरकार आती है? तो फर्स्ट जो इनको प्रॉब्लम आती है दैट इज़ स्केलेबिलिटी इशू। तो स्केलेबिलिटी का मतलब है जो हमारे पास पीछे से इंफ्रास्ट्रक्चर या servers होने चाहिए उनको बढ़ाना या घटाना। तो अगर हम देखेंगे थ्रू आउट ईयर वन मिलियन या टू मिलियन व्यूवर्स एवरेज में इस ऐप को देखते हैं तो दो मिलियन यूज़र्स के लिए हमें servers पीछे से रखने हैं, दो मिलियन यूज़र्स के लिए हमें रैम का रैम की फैसिलिटी होनी चाहिए। इसी तरह दो मिलियन यूज़र्स के लिए हमारे पास हार्ड डिस्क ट्रैफिक की फैसिलिटी होनी चाहिए। लेकिन जब कोई इंपॉर्टेंट कंपटीशन होता है जैसे आईपीएल या कोई वर्ल्ड चैंपियनशिप, तो उस वक्त यूज़र्स का काउंट जो है वो 10, 15, 25, 30 मिलियन तक चला जाता है। तो इसका मतलब है उस वक्त हमारे पास जो servers है उनकी कैपेबिलिटी बहुत ज़्यादा होनी चाहिए, हमारे पास पीछे रैम बहुत ज़्यादा होनी चाहिए, प्रोसेसिंग पावर ज़्यादा होना चाहिए, इंटरनेट ब्रॉडबैंड कनेक्शन की कैपेबिलिटी ज़्यादा होनी चाहिए। तो दैट इज़ कॉल्ड स्केलेबिलिटी। तो स्केलेबिलिटी का मतलब है जब हमारे पास कोई प्रोसेसिंग कैपेबिलिटी है इसको हम बढ़ा सकते हैं या घटा सकते हैं। तो ये एक प्रॉब्लम उनको फेस होती है क्योंकि थ्रू आउट द ईयर तो एक स्केलेबल सिस्टम होना चाहिए, तो लेकिन जब पीक आवर्स आते हैं, जब कोई ख़ास कंपटीशन आता है, तो उस वक्त हमारे पास इससे ज़्यादा कैपेबिलिटी होनी चाहिए, ये बढ़ जाना चाहिए। नेक्स्ट इशू हमारे हमारे पास आता है, अगर हमारे पास इतने ज़्यादा servers है, इनको मैनेज भी करना है, इनके सॉफ्टवेयर को मैनेज करना है, इनके अपडेट्स को मैनेज करना है, तो इनकी कंडीशंस भी देखनी है, तो इस इन servers को कैसे मैनेज करेंगे? स्पेशली अगर हम पीक आवर्स के लिए 25 मिलियन या 35 मिलियन यूज़र्स के लिए पीछे से servers computing पावर रखेंगे तो उनको मैनेज करने के लिए जो मैन पावर चाहिए वो बहुत ज़्यादा होना चाहिए। नेक्स्ट हमारे पास है स्पीड इश्यूज, क्योंकि हॉटस्टार ये लाइव स्ट्रीमिंग ऐप है तो थ्रू आउट द वर्ल्ड देखी जाती है, तो स्पीड uh, कितनी होनी चाहिए, इंटरनेट स्पीड होनी चाहिए ताकि इसमें कोई जो हमारे पास यूज़र्स है उनको कोई जर्क्स ना आ जाए, और इसके साथ साथ इनको 24/7 access मिलना चाहिए इस ऐप को, means we can not stop it, इस ऐप को हम बंद नहीं कर सकते हैं। क्योंकि अभी हमने देखा कि मुख्तलिफ कुछ सिटियाँ ऐसी है, जैसे हमने भी कोचा कोची देखा, मुंबई मुंबई देखा, तो वहाँ पे यूज़र्स मिडनाइट ट्वेल्व के बाद टू के बाद भी इस ऐप को देखते हैं, तो 24/7 ऐप को access मिलना चाहिए। देन अगर आपके पास इतनी स्पीड होनी चाहिए, इतना प्रोसेसिंग पावर होना चाहिए, 24/7 access होना चाहिए, तो डेफिनेटली इसका जो कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो इसको मेंटेन करने के लिए, इतने सारे servers को मेंटेन करने के लिए 24 आवर्स ट्रैफिक रखने के लिए, इसके अलावा इन servers को मैनेज करने के लिए डिफरेंट मैन पावर चाहिए, तो इसका कॉस्ट बहुत ज़्यादा आ जाता है। और इसके अलावा द सिक्योरिटी इशू, तो हमारे पास ये सारा सिस्टम सिक्योर होना चाहिए ताकि कोई भी हैकर या कोई भी इंट्रूडर इनको इंटरप्ट ना कर पाए या हमारे servers को हैक ना कर पाए। तो इसका सॉल्यूशन क्या है, व्हाट इज़ द सॉल्यूशन? तो इसके लिए हमारे पास दो सॉल्यूशंस है। तो हॉटस्टार के पास दो सॉल्यूशंस है। एक सॉल्यूशन को हम कहते हैं on premise solution. On premise solution का मतलब है जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर हमें चाहिए, आईटी रिलेटेड चाहे servers चाहिए, चाहे कोई सॉफ्टवेयर चाहिए, चाहे different kind of networking equipments चाहिए, या बैकअप और पावर मैनेजमेंट चाहिए, या इंटरनेट कनेक्शन चाहिए, ये हॉटस्टार कंपनी खुद खरीदेगी और अपनी कंपनी में इन सब को सेट करेगी और उसके बाद इन servers को सेट करेगी, इंटरनेट कनेक्शन लगाएगी और फिर एक सोल्यूशन देगी और जिससे यूज़र access कर पाएंगे इस ब्रॉडकास्ट और लाइव स्ट्रीमिंग को। तो ये एक सोल्यूशन है हमारे पास, इसको हम ऑन प्रीमाइस कहते हैं। ऑन प्रीमाइस क्यों? क्योंकि जो आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर है वो कहाँ पे होस्ट होता है, जो कि कंपनी है उनकी अपनी कंपनी में ही होता है, उनको खुद ही मेंटेन करना पड़ता है। दूसरा सोल्यूशन हमारे पास है क्लाउड सॉल्यूशन। अब इस क्लाउड सॉल्यूशन में हम क्या करते हैं, जो भी हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको हम अपनी कंपनी में होस्ट नहीं करते हैं, बल्कि ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हम हवाले किसके करते हैं, क्लाउड प्रोवाइडर को, जो हमें क्लाउड सॉल्यूशन देता है उसी को हम बोलते हैं आप मुझे ये ये सर्वर दे दो, इस किस्म की नेटवर्किंग चाहिए, ये बैकअप रूटीन्स होनी चाहिए, पावर मैनेजमेंट भी वही हैंडल करेगा, इंटरनेट कनेक्शन भी वही हैंडल करेगा, मॉनिटरिंग एंड मेंटेनेंस भी वही करेगा। हमें सिर्फ एक सोल्यूशन मिल जाएगा जिसको हम access कर पाएंगे, जिसके ज़रिए से हम यूज़र्स को, जो हमारे कस्टमर्स हैं, उनको अपनी services प्रोवाइड कर पाएंगे। तो जो भी आईटी रिलेटेड इक्विपमेंट्स है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, सॉफ्टवेयर है, तो उसकी परेशानी कंपनी नहीं उठाएगी, उसकी परेशानी जो है वो सारा बोझ हम क्लाउड प्रोवाइडर को डाल देंगे। नाउ चलिए अब इनका थोड़ा सा मुकाबला करते हैं, ऑन प्रीमाइस और क्लाउड में क्या डिफरेंस है। तो फर्स्ट डिफरेंस है कि जो हमारे पास लोकल नेटवर्किंग है, चाहे servers है, वो सारे के सारे कंपनी ही होस्ट करती है, उनको खुद परचेज करने हैं। अगर आपको 10 servers लगते हैं तो 10 के 10 आपको खुद परचेज करने हैं, उनको मेंटेन करना है, उनकी इंस्टॉलेशन करनी है, उनकी नेटवर्किंग करनी है, वो सारा कंपनी को ही खुद करना है। ऑन द अदर हैंड अगर हम क्लाउड की बात करेंगे तो क्लाउड पे जो ये हमारे नेटवर्किंग है, चाहे servers है, ये सारे रहते हैं किसके पास, क्लाउड प्रोवाइडर के पास। वो मुझे इनको access देता है और on-demand access देता है। अगर मुझे चार servers चाहिए तो चार ही servers देता है, और अगर मुझे कल पीक आवर्स में 10 servers की ज़रूरत पड़ती है तो मैं उससे 10 servers ले सकता हूँ, तो उसी के मुताबिक कॉस्ट भी आ जाएगा। तो ये एक पहली डिफरेंस है। तो यहाँ लेफ्ट साइड में ऑन प्रेमाइस में हो, अगर हम हॉटस्टार की बात करेंगे, उनको ये सारे servers खरीदने हैं और कितने खरीदने हैं, उनको मैक्सिमम जो पीक आवर्स में उनको ज़रूरत पड़ेगी servers की, कंप्यूटेशन पावर की, उसके मुताबिक खरीदना पड़ेगा, ना कि थ्रू आउट द ईयर जो उनको लगता है। अगर थ्रू आउट द ईयर उनको दो servers लगते हैं और जब पीक आवर्स आते हैं उस वक्त दस servers लगते हैं, तो उनको मैक्सिमम का अरेंजमेंट करके रखना पड़ेगा। तो इसमें जो थ्रू आउट द ईयर दस servers में सिर्फ चार यूज होते हैं तो सिक्स तो वेस्ट हो जाएंगे, तो वो तो ऐसे ही पड़े हुए हैं, सिर्फ एक टाइम पे हमें ज़रूरत पड़ती है उन छः की। लेकिन cloud में क्या है, अगर आज आपको चार ज़रूरत पड़ते हैं और कल पीक आवर से ऑटोमेटिकली स्केल हो जाएगा, तो वहाँ पे खुद ब खुद दस servers या ट्वेंटी सर्वर जितने की भी आपको कंप्यूटेशन पावर ज़रूरत पड़ेगी तो वो बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे भी दिखता है कि cloud में बेनिफिट है। नेक्स्ट है इन हाउस आईटी सपोर्ट। अगर आप खुद servers मेंटेन कर रहे हो, उनका इंफ्रास्ट्रक्चर मेंटेन कर रहे हो, तो उनका जो आईटी सपोर्ट है वो खुद आपको मैनेज करना पड़ेगा। इसके लिए आपको नॉलेजेबल एक्सपर्ट्स चाहिए, उनकी रिक्रूटमेंट, उनकी मैनेजमेंट, उनकी ट्रेनिंग, ये सारा आपको खुद करना पड़ेगा, कंपनी को करना पड़ेगा, उनको अप टू डेट रखना पड़ेगा और उन पे जो कॉस्ट आएगा वो भी कंपनी को ही बियर करना पड़ेगा। लेकिन ऑन द अदर हैंड अगर हम cloud की बात करते हैं तो यहाँ पे आउटसोर्स हो जाता है आईटी सपोर्ट। तो ये तो एक डेटा सेंटर में जाता है, मेंटेनेंस जो है ट्वेंटी फोर सेवन वो सारा cloud provider देता है। आपके जो servers हैं उनकी मेंटेनेंस वो खुद करते हैं, उनके जो पैचेस होते हैं, अपडेट्स होते हैं वो खुद करते हैं, उनका उन पावर मैनेजमेंट वो खुद करते हैं। तो ये सारा तो वो मेंटेन करते हैं, तो ये सारा बर्डन cloud provider पे आता है और हम जो कंपनी है उस पर ये सारी चीज़ें नहीं आ जाती है। तो यहाँ पे भी हम देखते हैं cloud में ही बेनिफिट है। देन कंपनी को बार बार जो उनका डेटा है वो तो उनका सबसे कॉस्टली आइटम होता है, तो उस डेटा का बार बार बैकअप रखना पड़ता है। अगर आपने खुद मेंटेन किए हुए हैं servers तो बैकअप भी आपको खुद मेंटेन करना पड़ेगा थ्रू डिफरेंट टेप्स और networks, डिफरेंट नेटवर्क servers, तो इनका बैकअप आपको खुद करना पड़ेगा और ये बहुत ही एक्सपेंसिव है इनका बैकअप लेना। लेकिन जब हम cloud की बात करते हैं तो cloud में हम ये बैकअप ऑटोमेट भी कर पाते हैं, इनके लिए अलग से servers रखते हैं जहाँ पे जिस वक्त पे जिस टाइम पे आप चाहते हैं उस वक्त बैकअप खुद ब खुद हो जाता है। तो ये फॉल्ट टॉलरेंट भी बन जाता है, बैकअप खुद ब खुद हो जाते हैं। तो यहाँ पे भी cloud ही में बेनिफिट है। इसके अलावा अगर आपको टेलीफोनी की ज़रूरत है, कस्टमर केयर की ज़रूरत है, तो ऑन प्रीमाइस में आपको अपना प्राइवेट एक्सचेंज रखना ही पड़ेगा, आपको खुद ये मेंटेन करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप cloud की बात करते हैं तो वॉइस ओवर आईपी टेलीफोनी भी का यूज़ कर सकते हैं जो सॉफ्टवेयर बेस्ड है और बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव है।
इसके अलावा अब चूंकि ये सर्विसेज यूजर्स को प्रोवाइड करनी है और throughout the year world users बिखरे पड़े हुए हैं, तो वो access करेंगे थ्रू इंटरनेट, और जितने ज़्यादा यूजर्स होंगे उतना ही पीछे से ब्रॉडबैंड की कैपेबिलिटी होनी चाहिए। अगर आप ऑन प्रीमाइस सॉल्यूशन कर रहे हैं तो इसमें जो इंटरनेट ब्रॉडबैंड कनेक्शन है वो आपको खुद परचेज करने करना पड़ेगा। और ये भी याद रखना है कितना परचेज करना है according to the highest and peak hours. तो मैंने अभी जो एग्जांपल आपको दी थी, इस एग्जांपल के मुताबिक अगर हॉटस्टार वालों को मैक्सिमम यूजर्स 25 मिलियन आते हैं तो ब्रॉडबैंड कनेक्शन की स्पीड भी 25 मिलियन यूजर्स के मुताबिक होनी चाहिए उन servers की। तो थ्रू आउट द ईयर तो 2 या 3 मिलियन यूजर्स ही आते हैं एवरेज में, तो बाकी वेस्ट हो जाता है, लेकिन आपको पीक आवर्स के मुताबिक ही रखना पड़ेगा। लेकिन जब हम cloud की बात करते हैं तो cloud में क्या है, वहां पे तो फाइबर कनेक्शन है और जितना आपको चाहिए उसके मुताबिक वहां स्पीड चेंज हो जाती है। पीक आवर्स में आपको one G B two G B P S link चाहिए तो आपको मिल जाएगी, और जो थ्रू आउट द ईयर है जहां एवरेज यूजर्स आते हैं तो उसके मुताबिक आप इसको स्केल डाउन कर सकते हो। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एक तो कनेक्शन की स्पीड जो है दैट इज गारंटीड, ठीक है, उसमें गारंटी है आपके पास डाउनलोड और अपलोड स्पीड जो आप सर्विस लाइन एग्रीमेंट उनके साथ कर, करते हैं उसके मुताबिक आपको मिल जाएगा। और दूसरा इसमें बेनिफिट है कि 99.9% अप टाइम है, तो ब्रॉडबैंड कनेक्शन बैठेगा नहीं, जो आपका वहाँ फाइबर कनेक्शन है सर्वर पे, जो cloud पे है, cloud provider ने आपको प्रोवाइड किया है, तो उसमें 99.9% अप टाइम आपको मिल जाएगा। और फ्लेक्सिबल है, आप चाहे तो ब्रॉडबैंड कनेक्शन की आ, आ, जो लिमिट है वो बढ़ा सकते हो, चाहे तो उसको घटा सकते हो। तो यहाँ पे भी cloud ही बेटर है। तो इन पैरामीटर्स के बुनियाद पे हम कह सकते हैं कि cloud is a better solution. लेकिन इसके बावजूद let us see some cloud benefits. तो इस cloud के क्या Benefits है जो इस कंपनी को अभी मिल सकते हैं जिसकी हम बात कर रहे थे यहाँ पे हॉटस्टार की। तो पहला बेनिफिट जो है दैट इज स्केलेबिलिटी. तो स्केलेबिलिटी अभी मैंने कहा था, स्केलेबिलिटी का मतलब है कि आपको जितने पावर की जरूरत है उसके मुताबिक आपको पावर मिल जाएगा। और यहाँ पे हम बिजली के पावर की बात नहीं कर रहे हैं, कंप्यूटिंग पावर यानी प्रोसेसिंग पावर की बात कर रहे हैं। तो जितना चाहिए, इसकी एग्जांपल आप ले सकते हो, अगर आपके घर में मीटर है तो उस मीटर में बिल वैसे ही आ जाएगी जितनी आप उसकी यूजेज करोगे। अगर आप ज़्यादा यूजेज करोगे तो बिल भी वैसा भी वैसे ही आएगा, अगर कम यूज करोगे तो बिल भी वैसे ही आएगी। तो same happens in cloud. Cloud में स्केलेबिलिटी है, अगर आपको अभी चार servers की ज़रूरत है तो चार servers के मुताबिक आपकी बिल आ जाएगी और आप चार servers को कॉन्फ़िगर करो। अगर कल आपको पीक आवर्स में 10 servers की ज़रूरत पड़ती है तो आप स्केल कर सकते हो, स्केल अप कर सकते हो। 10 servers ले लो उस एक महीने को जब कोई कंपटीशन चल रहा है, और उस एक महीने के बाद अगर आपको फिर से लगता है नहीं दो ही सर्वर चाहिए, चार ही सर्वर चाहिए, तो स्केल डाउन आ जाओ। तो एज पर बिजनेस डिमांड्स आप इंफ्रास्ट्रक्चर को इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हो। तो ये पहला बेनिफिट है और बहुत ही बड़ा बेनिफिट है किसका, cloud का, स्केलेबिलिटी। नेक्स्ट बेनिफिट है कॉस्ट सेविंग। अब जब स्केलेबिलिटी है और यहाँ पे जो मॉडल चलता है that is called utilitarian. Utilitarian का मतलब है आप किसी शॉप पे या ग्रॉसरी स्टोर पे जाते हो, कोई आइटम आइटम आपको चाहिए तो आप परचेज कर पाते हो, तो इससे वो कॉस्ट इफेक्टिव आ जाता है। अगर आपको बड़े आइटम की ज़रूरत है तो बड़ा बड़ा आइटम खरीदो, अगर किसी छोटे आइटम की ज़रूरत है तो छोटा खरीदो, अगर आपको सस्ते की ज़रूरत है तो सस्ता खरीदो। तो यहाँ पे भी वैसे ही cloud में है कि cloud में पीक आवर्स में आपको बड़े servers चाहिए तो उस वक्त वैसे ही बिल आ जाएगी, लेकिन थ्रू आउट द ईयर तो आपको उन servers की ज़रूरत ही नहीं है, एक दो सर्वर की ज़रूरत है तो उसके मुताबिक आप स्केल डाउन कर सकते हो तो उतना ही बिल आ जाएगा। तो ये एक बेनिफिट है इसका। तो यहाँ पे cloud में कॉस्ट सेविंग हो जाती है। इसी तरह आपको ब्रॉडबैंड की ज़रूरत है, कनेक्शन, इंटरनेट कनेक्शन की ज़रूरत है। जब 25-30 मिलियन यूजर्स या 100 मिलियन यूजर्स आ जाएंगे तो उस वक्त आप स्केल अप कर सकते हो, उसी के मुताबिक ब्रॉडबैंड कनेक्शन ले सकते हो सर्वर cloud पे, तो वैसी ही बिल आ जाएगी उस एक महीने या जितने देर तक वो कंपटीशन चलेगा। लेकिन जब वो कंपटीशन खत्म हो गया, अब आपको पता है आपको ये इतने ज़्यादा ब्रॉडबैंड कनेक्शन की ज़रूरत नहीं है, तो स्केल डाउन करो तो आपकी बिल कम हो जाएगी। तो ये सारा कौन करता है, cloud मेंटेन करता है। इसके अलावा अगर आप ऑन प्रीमाइस servers रखोगे तो उनकी पावर सप्लाई, तो उनकी मेंटेनेंस और वो सारी चीज़ें आपको खुद देखनी है, तो उनका कॉस्ट भी आपको ही बेयर करना पड़ेगा। जो उनको servers को मेंटेन करेंगे और इंफ्रास्ट्रक्चर, आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर, उनका कॉस्ट भी आपको बेयर करना पड़ेगा। अब cloud में आपको ये सब चीज़ें करनी ही नहीं है, क्योंकि पावर का झंझट जो है वो तो cloud वाला, cloud provider ही हैंडल करता है। इसके अलावा आपकी जो मेंटेनेंस है servers की वो भी खुद करते हैं, तो इससे आपका जो कॉस्ट इस पे आता है वो बहुत ही रिड्यूस हो जाता है। That is why we say that कि दूसरा बेनिफिट, बहुत बड़ा बेनिफिट इसका है कॉस्ट सेविंग। तीसरा इज डिजास्टर रिकवरी. तो डिजास्टर रिकवरी का मतलब क्या है, क्योंकि यहाँ पे आप जो बैकअप्स लेते हो आप पूरे सर्वर का बैकअप बैकअप ले सकते हो, ना कि सिर्फ डेटा का। यहाँ पे आप पूरा सर्वर का सर्वर, जो भी आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है, डेटा है, उस सारे का बैकअप ले सकते हो और उसको रेस्टोर कर सकते हो। तो डिजास्टर के वक्त अगर कोई चीज़ डिलीट हो जाती है या एक्सीडेंटली कुछ हो जाता है तो उस बैकअप से आप उसको रिकवर कर सकते हो। लेकिन पूरे सर्वर का बैकअप लेना ऑन प्रीमाइस में बहुत ही डिफिकल्ट होता है और उसके लिए बहुत ज़्यादा कॉस्ट आता है। तो यहाँ पे आप एंटायर सर्वर का ले लो, ऑपरेटिंग सिस्टम का ले लो, applications का ले लो, डेटा का ले लो, जिसका भी बैकअप लेना है आप ले सकते हो और उसको ऑटोमेट कर सकते हो। ऑटोमेट का मतलब है ऑटोमेटिकली हो जाएगा, जिस सर्वर पे आप ये बैकअप रखना चाहोगे वहाँ चला जाएगा। तो ये थर्ड बेनिफिट है इसका, डिजास्टर रिकवरी। और एक बेनिफिट है दैट इज एक्सेसिबिलिटी। यहाँ पे हम इसको कहते हैं कि anywhere any time any device access, ubiquitous access जिसको हम कहते हैं। तो आप जो कंपनी होगी, जैसे हमारे पास यहाँ पे एग्जांपल में हॉटस्टार है, उनको इस क्लाउड सर्वर के साथ कनेक्ट करने के लिए एक लीज लाइन की ज़रूरत पड़ेगी, सिक्योर लीज लाइन की, बाकी सारा मेंटेन कर लेगा क्लाउड। तो एक्सेसिबिलिटी है इसमें। और इतना ही नहीं, जो यूजर्स है उस डेटा को, उस क्लाउड को कहीं पे भी एक्सेस कर सकते हैं थ्रू आउट द ग्लोब, जहां पे भी होंगे। सिर्फ एक चीज की रिक्वायरमेंट है, दैट इज इंटरनेट। तो क्लाउड में सिर्फ एक चीज की बेसिक रिक्वायरमेंट है उसको एक्सेस करने के लिए, that is you should have an internet connection और एक browser enabled, internet enabled browser चाहिए जिसके थ्रू आप इसके साथ कनेक्ट कर सकते हो। इसके अलावा फिफ्थ बेनिफिट है रेजिलियंस। तो अगर कोई पोटेंशियल फेलियर आ गया हमारे क्लाउड में या कहीं पे कोई डिसरप्शन आ गई, तो बैकअप के ज़रिए से हम इसको रिकवर कर सकते हैं। तो रिकवरी जो इसमें है क्लाउड में वो बहुत ही ज़्यादा है as compare to the on premise solution. And the sixth one and the last benefit in this series वो है बिजनेस फोकस। जब servers cloud provider maintain कर रहा है, उनकी मेंटेनेंस खुद कर रहा है, पावर सप्लाई वो भी वही मेंटेन कर रहा है, ब्रॉडबैंड कनेक्शन वो भी वही मेंटेन कर रहा है, स्केलेबल जितनी भी स्केलेबिलिटी होगी, आप आपको servers 10 की जगह 20 चाहिए तो वो खुद प्रोवाइड कर रहा है, आपको डाउन करना है 20 की जगह 4 ही चाहिए तो वो भी वो खुद ही कर रहा है, बैकअप्स ऑटोमेट हो रहे हैं। तो आपको इन सब चीज़ों की परवाह ही नहीं करनी है। जब नहीं करनी है तो आप मेन फोकस किस पे रखोगे? अपनी सर्विसेज पे, अपने कस्टमर्स पे। जो आपका बिजनेस है वो बिजनेस सर्विसेज आप कैसे कस्टमर्स को दोगे, आप उस पे फोकस करोगे। तो ये जो साइड के काम थे, इंफ्रास्ट्रक्चर का काम था, नेटवर्किंग का काम था, बैकअप का, ये सारा तो हो गया, ये तो क्लाउड प्रोवाइडर आपको प्रोवाइड कर रहा है, उसके लिए बहुत ही मिनिमल आपको चार्ज कर रहा है। तो आप फोकस करो कस्टमर्स पे, कस्टमर्स को कैसे गेन करना है, ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर कैसे आएंगे, उनको बेटर से बेटर सर्विस कैसे प्रोवाइड करेंगे। तो हम कहते हैं जब आप क्लाउड पे जाओगे तो आपका जो बिजनेस है उस बिजनेस में आपको फोकस करना है मेन ऑन बिजनेस सोल्यूशन, जो आपको सोल्यूशन प्रोवाइड करना है यूजर्स को। जो बाकी साइड की चीज़ें हैं वो सारा तो क्लाउड मेंटेन कर रहा है।
नाउ तो इन सब चीज़ों से हमें एक ही बात समझ में आ गई कि cloud is better than on premise. तो cloud तो बेहतर ही है, क्योंकि cloud में तो झंझट ही नहीं है, बहुत सारे झंझट जो है वो तो खुद ब खुद नेगोशिएट हो जाते हैं, वो तो ख़त्म हो जाते हैं cloud प्रोवाइडर के ज़रिए, वो खुद मेंटेन करता है। तो this is the better solution. तो अगर हम यहाँ पे इस हॉटस्टार की बात करेंगे तो उनके यूज़र्स बढ़ते रहते हैं, घटते रहते हैं, थ्रू आउट द ईयर किसी सीज़न में बढ़ जाते हैं, तो उसके मुताबिक इंफ्रास्ट्रक्चर उनको सिर्फ cloud ही प्रोवाइड कर सकता है। cloud में ये कैपेबिलिटी है कि आप ऑन डिमांड यूज़र्स के मुताबिक, उनकी डिमांड के मुताबिक इंफ्रास्ट्रक्चर को स्केल अप कर सकते हो, स्केल डाउन कर सकते हो, उनकी मेंटेनेंस खुद हो जाती है, 24/7 access मिल जाता है, बहुत ही फास्ट और स्पीडी servers आपको मिल रहे हैं। तो जब ये मिल रहे हैं तो cloud is better solution. Now अब हम अंडरस्टैंड करेंगे इसकी definition, what is then cloud computing. तो cloud computing की जो Definition है वो जो NIST है, National Institute of Standards and Technology, America की एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि आईटी रिलेटेड जो स्टैंडर्ड्स है उनको मेंटेन करती है। उन्होंने इसको कैसे डिफाइन किया है कि cloud computing is a model. तो पहला समझना है कि एक मॉडल प्रोवाइड करता है और फिर इस मॉडल को इम्प्लीमेंट करेंगे डिफरेंट cloud प्रोवाइडर्स। तो मॉडल एक एक फ्रेमवर्क हम इनको देंगे, उसको इनको इम्प्लीमेंट करना है अपने मुताबिक जैसे वो services प्रोवाइड करेंगे। तो इसमें पहली बात जो समझनी है कि वो ये कि cloud computing एक मॉडल है। तो उसके बाद इस मॉडल में क्या मिलता है हमें, इसमें हमें ये सोल्यूशन मिलता है जो ubiquitous है। ubiquitous अभी मैंने आपको कहा था, anywhere any time any device access. तो ये cloud computing में जो services हमें पीछे से मिल जाएगी वो services ऐसी होनी चाहिए कि उनको मैं कहीं पे भी access कर पाऊँ, किसी भी वक्त access कर पाऊँ, किसी भी डिवाइस पे। तो डिवाइस इंडिपेंडेंट यहाँ होगा, चाहे मोबाइल फ़ोन होगा मेरे पास, चाहे टैबलेट होगा, चाहे लैपटॉप होगा, चाहे सर्वर होगा, वर्क स्टेशन, जो भी डिवाइस हमारे पास होगा जिसमें इंटरनेट कैपेबिलिटी होगी, that should be able to access these services. दूसरा कन्वीनियंट, इसमें कन्वीनियंस होनी चाहिए यूज़र के मुताबिक, जो यूज़र को चाहिए उसके मुताबिक मिलना चाहिए और बहुत ही ईजी access होना चाहिए। On-demand network access मिलना चाहिए, तो नेटवर्क access मिलना चाहिए on-demand, जब यूज़र्स चाहेंगे उस वक्त कनेक्ट हो जाएंगे, access करेंगे इन सर्विस को, और जब चाहेंगे डिस्कनेक्ट कर लेंगे। और इसके अलावा ये access किसको मिलता है, to a shared pool of configurable computing resources. तो पहली टर्म यहाँ पे जो एक और आ रही है, that is shared pool. What is shared pool? जैसे जब आप ग्रॉसरी स्टोर पे जाते हो तो वहाँ पे जो दुकानदार होता है वो जो आइटम्स उसको पता है कि लोग आके लेंगे वो उनको पूल करके रखता है, वहाँ पे जमा करके रखता है उनके आइटम्स।
और यूजर्स आते हैं अपने अपने मुताबिक, डिमांड के मुताबिक वो आइटम्स ले लेते हैं, खरीद लेते हैं। तो यहाँ पे भी क्लाउड प्रोवाइडर क्या करता है, उसको पता है डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस को कंप्यूटेशनल पावर चाहिए, रैम चाहिए, नेटवर्क चाहिए, ये सारी जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर है वो उनको पूल करके रखता है। तो जब वो पूल करके रखता है तो मैं आ गया, मैंने उनको कहा मुझे ये टू गीगाहर्ट्ज़ का प्रोसेसर चाहिए, सिक्सटीन जी बी की रैम चाहिए, ये ये उसकी S S D hard disk जो रैम मेमोरी होनी चाहिए। तो वो उसी पूल से उठा के मुझे उसमें से जितना मुझे चाहिए दे देता है। और दूसरा यूजर आ गया, उसको उसी शेयर्ड पूल में से जितना उसको चाहिए उसको दे देता है। That is called shared pool. और शेयर्ड पूल किनका है? कंप्यूटिंग रिसोर्सेज का। और वो computing resource resources which are configurable, मैं उनको कॉन्फ़िगर कर सकता हूँ अपने मुताबिक। अगर मुझे एक सर्वर चाहिए, मैं उस सर्वर पे विंडोज सर्वर इंस्टॉल करूंगा, मेरी मर्जी, लिनक्स इंस्टॉल करूंगा, मेरी मर्जी, मैकिंटॉश करूंगा, जो भी मुझे उस पर इंस्टॉल करना होगा वो मैं चाहूंगा, जिस तरीके से मैं चाहूंगा उस तरीके से उसको कॉन्फ़िगर करूंगा। मैं उस पर सर्वर बनाऊं, चाहे मैं उस पर कोई और मशीन बनाऊं, तो नेटवर्किंग रिसोर्सेज हो, चाहे storage रिसोर्सेज हो, चाहे डिफरेंट applications हो वहाँ पे या services हो, ये कंप्यूटिंग रिसोर्सेज मुझे एक तो anywhere any time access उनको मिल जाता है, कन्वीनियंटली मैं उनको access करता हूँ, on-demand नेटवर्क के थ्रू access करता हूँ जब चाहता हूँ, और इसके अलावा मैं उनको खुद कॉन्फ़िगर कर पाता हूँ। तो इसके अलावा these services, these computing resources can be rapidly provisioned and released. अब जब मैं मांगूंगा, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मुझे एक सर्वर चाहिए तो मुझे पहले ये सर्वर खरीदना पड़ेगा, उसको घर लाना पड़ेगा, फिर इंस्टॉलेशन करनी पड़ेगी, उसके बाद उसको नेटवर्क कनेक्शन देना पड़ेगा, तब जाके वो मुझे यूजेबल फॉर्म में मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पे क्या है, रैपिडली प्रोविजनल। जब आपको सर्वर चाहिए, एक क्लिक में आपको जो भी कॉन्फ़िगरेशन का सर्वर चाहिए वो तैयार हो जाता है यहाँ पे। और अब अगर आपको इसकी ज़रूरत नहीं है, एक क्लिक में आप इसको रिलीज कर पाते हो, डिलीट कर पाते हो। जैसे गूगल क्लाउड है हमारे पास, एज्योर है हमारे पास, या अमेजॉन वेब सर्विसेज है, वहाँ पे जब आप कोई मशीन लेते हो तो उस मशीन को इंस्टॉलेशन या प्रोविजन करने के लिए मैक्सिमम से मैक्सिमम चार या पाँच मिनट मिल जा, लग जाते हैं। और अगर आपको वो अब वो ज़रूरत नहीं है, एक क्लिक में आप उसको डिलीट कर दो और वो सारे रिसोर्सेज रिलीज हो जाएंगे। तो यही है यहाँ पे, that can be rapidly provisioned and released with minimal management effort. तो कितना मैनेजमेंट एफर्ट पर चाहिए, कुछ क्लिक्स करने पड़ते हैं इंस्टॉलेशन के लिए, डिलीट के लिए कुछ क्लिक्स चाहिए। दैट इज कि जितना आपको चाहिए इनको कॉन्फ़िगर करने के लिए और इनको रिलीज करने के लिए। तो फिर से मैं ये Definition पढ़ता हूँ। Cloud computing is a model for enabling ubiquitous anywhere any time any device access, convenient आपकी कन्वीनियंस के मुताबिक, on-demand जब आप डिमांड करोगे तो उस वक्त आपको मिल जाएंगे, जब आपको ज़रूरत नहीं तो रिलीज कर दो। To a shared pool of configurable computing resources, for example network, servers, storage, applications and services. और ये सर्विसेज कैसी होनी चाहिए? That can be rapidly provisioned and released. जब आप चाहो उस वक्त ले लो, जब आप चाहो एक क्लिक में इनको रिलीज कर दो। और इनको एक्वायर करने के लिए, रिलीज करने के लिए you should spend minimum management effort. तो और दूसरा, और service provider interaction, जो service provider है उनकी बहुत ही कम इंटरेक्शन होनी चाहिए इन सर्विसेज को अवेल करने के लिए या रिलीज करने के लिए। तो ये एक Definition है Cloud Computing की। तो Cloud Computing में हमने NIST की Definition देखी, अब एक और Definition देखते हैं। तो इसमें कुछ Characteristics मोर है, ब्रॉडर Characteristics इस cloud के। Clouds are a large pool of, पहले ये लार्ज पूल ऑफ, क्योंकि जो cloud provider होगा उसके पास मिलियंस ऑफ कस्टमर्स आएंगे और हर एक को एक मशीन चाहिए, टू गीगाहर्ट्ज़ की मशीन चाहिए, इतनी रैम चाहिए, तो उसके पास उन सारे यूजर्स के लिए जितने भी कस्टमर्स आएंगे उतने सारे मशीन्स और कंप्यूटिंग रिसोर्सेज अवेलेबल होने चाहिए। ये नहीं कि मैं उससे कहूँगा कि मुझे सिक्सटीन या थर्टी टू जी बी की रैम के का एक सर्वर चाहिए, वो बोलेगा मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है तो आप बाद में आ जाएंगे, तब तक मैं ये खरीद के रखूंगा। नहीं, उसको पहले ही वो पूल करके रखना है, उसको वो तैयार रखना है, क्योंकि यूजर कभी भी आ सकता है और ले सकता है और कभी भी रिलीज कर सकता है। तो a large pool of easily usable and accessible, easy, बहुत ही इजी, कितना इजी कि आप जब हम आगे जाके इसकी प्रैक्टिकल देखेंगे गूगल cloud में, एजोर में या अमेजॉन वेब सर्विस में, हम देखेंगे कि कितना इजीली हम कोई भी सर्वर, कोई भी सर्विस access कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं और रिलीज कर सकते हैं। और दूसरा, ये जो रिसोर्सेज हमें यहाँ पे मिल जाएंगे, they are virtualized resources, real resources नहीं है। रियल है, फिजिकली है, देयर इज फिजिकल एग्जिस्टेंस, तो उनको है। लेकिन जब आ, जो service provider होता है उसके पास जो पीछे से सर्विसेज होती है या रिसोर्सेज होती है, वो बहुत सारे रिसोर्सेज होते हैं। मसलन उसके पास एक सर्विस सर्वर है जिसमें एक जीबी की रैम है, जिसमें वन पेटाबाइट की जो है हार्ड डिस्क है, और इसके अलावा उसके पास बहुत ही कोर्स है, मसलन one thousand cores, different cores available है प्रोसेसर्स की, तो ये सारा उसके पास अवेलेबल है। अब एक यूजर आता है, उस यूजर को इस जो एक टेराबाइट की रैम है उसमें से सिक्सटीन जीबी चाहिए, तो वो उसी में से निकाल के उसको देता है, तो वर्चुअलाइज्ड एनवायरनमेंट देता है। सर्वर एक ही होता है, उसमें एक टेराबाइट की रैम है, लेकिन उस एक टेराबाइट रैम में से एक यूजर को ये सिक्सटीन जीबी देता है, और उस यूजर को ऐसा लगता है कि मेरा ही सर्वर है, जबकि इस सर्वर को बहुत सारे यूजर्स पीछे से शेयर कर रहे होते हैं। आपको इस एक पेटाबाइट, जो पेटाबाइट इसकी हार्ड डिस्क है उसमें से एक गीगाबाइट चाहिए, तो आपको दे देगा गीगाबाइट, बाकी जो बच जाता है वो दूसरे यूजर उसको दे देगा। तो ये कैसे पॉसिबल है? थ्रू वर्चुअलाइज्ड एनवायरनमेंट। वो हम आगे जाके देखेंगे कि वर्चुअलाइजेशन इसमें कैसे होती है।
तो ये कौन से रिसोर्सेज है? एक तो हार्डवेयर रिसोर्सेज है, जैसे हमारे पास सीपीयू है, हमारे पास रैम है, हार्ड डिस्क है, नेटवर्किंग इक्विपमेंट है, ये सारे हार्डवेयर इक्विपमेंट्स आते हैं। डेवलपमेंट प्लेटफॉर्म्स आते हैं, जैसे डिफरेंट डेवलपमेंट प्लेटफॉर्म्स आपके पास, आपको ऑपरेटिंग सिस्टम चाहिए, आपको कोई सर्वर चाहिए, वो सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। और इसके अलावा सर्विसेज, डिफरेंट सर्विसेज, तो आपको डिफरेंट मुख्तलिफ किस्म की नेटवर्किंग सर्विसेज भी मिल जाएगी, आपको एप्लीकेशन सर्विसेज भी मिल जाएगी, सॉफ्टवेयर सर्विसेज भी मिल जाएंगी, वो हम आगे जाके देखेंगे different kind of services. These resources can be dynamically reconfigured. तो ये एक बहुत बेनिफिट है यहाँ पे, जो भी सर्विसेज यहाँ पे है कॉन्फ़िगर तो एक बार हो जाती है, लेकिन वी कैन रिकॉन्फ़िगर। अभी मैंने ये सर्विस ले ली, ये सिस्टम ले लिया, एक मशीन ले ली, मैंने अपने मुताबिक इसको कॉन्फ़िगर किया, अब मैंने रिलीज कर दिया, अब कोई और यूजर इसी सर्विस को ले रहा है, वो अपने मुताबिक इसको कॉन्फ़िगर करेगा। तो यही है, these can be dynamically reconfigured to adjust to a variable variable load. तो इनको मैं कॉन्फ़िगर कर सकता हूँ जितना लोड आ जाएगा, लोड के मुताबिक। Allowing us for an optimum resource utilization. तो इससे हमें क्या हो जाता है, जो रिसोर्सेज हमारे पास है उनकी बेस्ट यूटिलाइजेशन हो जाती है। अगर हमारे पास 10 यूजर्स है तो जो रिसोर्सेज है मैं उनको शेयर कर रहा हूँ, वो बेस्ट you, उनका यू, उनकी यूटिलाइजेशन कर रहे हैं। अब एक यूज़र को अगर 16 जीबी की रैम मिल गई, तो गीगाहर्ट्ज़ का प्रोसेसर मिल गया, 60 जीबी की एसएसडी मिल गई, अब ये इनको यूज़ कर रहा है। लेकिन अगर इसके पास अब डिमांड ज़्यादा आ गई, जैसे अभी हमने हॉटस्टार की बात की, अब पीक आवर्स आ गए तो या पीक आ, इसमें जो पीरियड है वो आ गया, उस वक्त बहुत ज़्यादा कंकरेंट यूजर्स आ रहे हैं, मिलियंस में आ रहे हैं, तो उस वक्त सिक्सटीन जीबी का सर्वर हमें सफाइस नहीं करेगा। Then what we can do, हम सिक्सटीन जीबी की जगह थर्टी टू जीबी, अगर थर्टी टू भी कम पड़ता है तो सिक्सटी फोर जीबी की रैम ले लेंगे और टू गीगाहर्ट्ज़ प्रोसेसर की जगह हम और कोर्स लेंगे, मल्टीपल कोर्स का प्रोसेसर लेंगे। सिक्सटीन जीबी एसएसडी की जगह हम एक टेराबाइट की एसएसडी ले लेंगे, तो उनको हम यूटिलाइज कर लेंगे और ऑप्टिमम रिसोर्स यूटिलाइजेशन हो जाएगी। अब जब पीक आवर्स खत्म हो जाएंगे, ये पीरियड खत्म हो जाएगा, कोई कंपटीशन था वो खत्म हो गया, तो अब मुझे क्या करना है, अब मुझे इन रिसोर्सेज की ज़रूरत नहीं है, मुझे वापस चाहिए सिक्सटीन जीबी की रैम, मुझे वापस चाहिए सिक्सटीन जीबी की एसएसडी, मुझे वापस चाहिए टू जी गीगाहर्ट्ज़ का प्रोसेसर, तो मैं स्केल डाउन करूंगा, तो इससे ऑप्टिमम रिसोर्स यूटिलाइजेशन हो जाएगी। This pool of resources is typically exploited by a pay per use model. यहाँ पे जो मॉडल यूज होता है वो वही मॉडल यूज होता है जो हम बिजली बिल करने आ, पे करने के लिए यूज करते हैं। जितनी बिल बिल आपकी वैसी ही आती है जितना आप यूटिलाइज करोगे। ठीक, मैं घर में गीज़र यूज़ कर रहा हूँ, मैं घर में कोई और अप्लायंस यूज़ कर रहा हूँ जो कि बहुत ज़्यादा बिजली ले यूटिलाइज करता है, उसके कंजप्शन करता है, तो बिल भी वैसे ही आएगी। और कोई दूसरा मेरा पड़ोसी है, उसके पास वो अप्लायंसेज नहीं है, वो सिर्फ बल्ब यूज़ करता है, तो उसकी बिल उसी के मुताबिक आ जाएगी। तो यहाँ पे वही यही मॉडल यूज़ होता है कि ये पे पर यूज़ मॉडल, आप उतना जितना यूज़ करोगे उसके मुताबिक पे करो। आपको बड़ा सर्वर चाहिए तो उसके मुताबिक पे करना पड़ेगा, आपको खाली एक जीबी रैम वाला प्रोसेसर सर्वर चाहिए तो उतनी ही पे करो। In which guarantees are offered by, तो ये चीज़ आपको ऑन प्रेमाइस में नहीं मिलेगी। अगर आप ऑन प्रेमाइस की बात करते हो तो ऑन प्रेमाइस में आपको क्या करना है, अगर आपको पीक आवर्स में सिक्सटीन जीबी का प्रोसेसर चाहिए तो आपको वो खरीद कर रखना पड़ेगा। अगर थ्रू आउट द ईयर आपको खाली दो जीबी रैम की ज़रूरत पड़ती है तो आपको पहले ही वो खरीद, आप नहीं रख सकते कि मैं उसी वक्त इसको अपग्रेड करूंगा, तो अपग्रेडेशन तो नहीं चलेगी। तो यहाँ पे ये कर सकते हैं आप, आप स्केल अप स्केल डाउन कर सकते हो। In which guarantees are offered by the infrastructure provider by means of customized SLA। ये SLA क्या है? Service level agreement. जैसे हमने पावर डिपार्टमेंट के साथ एक एग्रीमेंट किया है कि आप मुझे इतना लोड दे दो और जो एक यूनिट है उसकी ये बिलिंग आ जाएगी, तो उसी के मुताबिक जो मैं यूज़ करूंगा और उस यूजेज के मुताबिक मेरा बिल आ जाएगा। और यहाँ पे भी आप एक एग्रीमेंट साइन करते हो क्लाउड प्रोवाइडर के साथ कि अगर आप इतनी रिसोर्सेज यूज़ करोगे आपको ये पे करना पड़ेगा। इसके अलावा गारंटीज़ है कुछ इस एसएलए में कि आपका अप टाइम जो है 99.9% आ जाएगा। आपका जो सिक्योरिटी है, सिक्योरिटी भी कौन प्रोवाइड करता है? service provider करता है। सिक्योर है आपका डेटा, इसको कोई इंट्रूडर एक्सेस नहीं कर सकता है। और ये भी गारंटी है कि ये डेटा कहीं डिलीट नहीं हो जाएगा, क्योंकि हमें ये समझ नहीं आता है कि क्लाउड में है कहाँ पे है, मुझे खुद पता ही नहीं है कि किस सर्वर में है। उनके पास डिफरेंट servers होते हैं, उनके पास डिफरेंट जोनोज होते हैं, कहाँ पे उन्होंने रखा है। लेकिन एक एग्रीमेंट उसके साथ मैं करता हूँ तो और उस एग्रीमेंट के मुताबिक मुझे वो सर्विसेज मिल जाती है। Now let us see some key cloud characteristics. इसके कुछ Characteristics cloud के देखेंगे। पहला कैरेक्टरिस्टिक क्या है? On demand self service. Demand के मुताबिक आपको सर्विस मिलेगी। जैसे आप किसी होटल में जाते हो, सेल्फ सर्विस आप खुद लेते हो जो जो चीज़ें आपको चाहिए, तो यहाँ पे भी आप सेल्फ सर्विस लेते हो। आपको ये सर्वर चाहिए इतनी जीबी, ये आपको क्लाउड प्रोवाइडर नहीं बोलेगा कि आपको कौन सा सर्वर चाहिए, सर्वर कैसा चाहिए, किस किस्म का चाहिए, कितनी बैंडविड्थ चाहिए, कितनी रैम हार्ड डिस्क चाहिए, किस किस्म के नेटवर्किंग इक्विपमेंट्स आपको चाहिए, ये आपको खुद डिसाइड करना है। इनकी डिमांड देनी है, आपको मिल जाएंगे। आप खाली डिमांड करो, आपको मिल जाएगा। तो यही है कंप्यूटिंग कैपेबिलिटी, जैसे सर्वर टाइम, नेटवर्किंग storage कितना चाहिए, ये यूनिलैटरली ऑटोमेटिकली प्रोविजनल है, आपको मिल जाएगा। लेकिन आपको खुद ये चीज़ें डिसाइड करनी है कि क्या चाहिए आपको। आप डिमांड दे दो, आपको मिल जाएगा। तो ऑन डिमांड सेल्फ सर्विस है। नेक्स्ट है ब्रॉड नेटवर्क एक्सेस। तो यहाँ पे जो आपको सर्विसेज मिल रही है उनको access करने के लिए आपको किसी एक प्लेटफॉर्म या डिवाइस पे डिपेंडेंट नहीं रहना पड़ेगा। जैसे आप मोबाइल फ़ोन के थ्रू इनको access करना चाहते हो, you can access all the services through mobile phone. आप टैबलेट के यूज़ करना चाहते हो कर लो, लैपटॉप के जरिए, वर्क स्टेशन के जरिए, तो जैसा आपकी मर्जी होगी उसके मुताबिक आप इन सर्विसेज को access कर सकते हो। सिर्फ एक रिक्वायरमेंट है, that is internet, और एक इंटरनेट एनेबल्ड ब्राउजर चाहिए तो आप इन सर्विसेज को access कर सकते हो। तो ब्रॉड नेटवर्क access दूसरा बेनिफिट है हमारा। थर्ड इज रिसोर्स पूलिंग। तो रिसोर्स पूलिंग का मतलब क्या है, जो भी रिसोर्सेज आपको चाहिए service provider उनको पूल करके रखता है। ऐसा नहीं होगा कि आप उसको बोलोगे ये सर्वर मुझे चाहेगा चाहिए, वो बोलेगा मेरे पास अवेलेबल नहीं है। ये नॉन अवेलेबिलिटी का क्वेश्चन ही पैदा नहीं होता है। तो जैसे रिसोर्सेज चाहिए वो वहाँ पे पूल हो जाते हैं, आपको मिल जाएंगे। जितने यूजर्स होंगे वो उनको उस पूल में से उठा के मिल जाता है, असाइन हो जाते हैं, रीअसाइन हो जाते हैं, आप रिलीज करते हो, तो ये सारा कंट्रोल आपके पास रहता है। तो जो भी आप चाहो, जिस लोकेशन से, यहाँ पे लोकेशंस भी होती है, अगर आप किसी एक कॉन्टिनेंट में है और आपका नज़दीकी जो डेटा सेंटर है या को, कोई लोकेशन चाहिए, वहाँ से डेटा सेंटर चाहिए, आप ले सकते हो, प्रोवाइडेड के जो आपका cloud प्रोवाइडर है उसके पास वहाँ पे कोई डेटा सेंटर होना चाहिए। तो चौथा है रैपिड इलास्टिसिटी। तो यहाँ पे इलास्टिसिटी का मतलब क्या है, जो आपको सर्विसेज है आपको मिल जाती है on-demand, और आप इनको स्केल अप भी कर सकते हो और स्केल डाउन भी कर सकते हो। इलास्टिक है यहाँ पे, जैसे इलास्टिक होता है ना जिसको हम खींचते हैं, जितना चाहे उतना लंबा करो और फिर वापस अपनी पोजीशन पे आ जाता है। यहाँ पे भी आपको जितनी ज़रूरत है, जिस चीज़ की ज़रूरत है, आप वो सर्विसेज ले लो और जिस सर्वर की ज़रूरत मिल जाएगा। अगर आपको कम पावर वाले, कंप्यूटेशनल पावर वाले सर्वर की ज़रूरत है तो वैसा ही आप ले सकते हो, डिमांड पे डिपेंड करता है। और दूसरा यहाँ पे मेजर सर्विसेज है, और यहाँ पे जो भी सर्विसेज है ना, controlled and optimized through meeting capabilities. इनको जितनी भी आपकी, जैसे मैंने कहा यहाँ पे पे पर यूज़ मॉडल होता है, तो अगर आप रैम, बड़ी रैम को यूज़ कर रहे हो तो उसके मुताबिक वहाँ मेजर हो जाता है कि इसने कितनी रैम यूज़ की, इसने कितना प्रोसेसिंग पावर यूज़ किया, उसी के मुताबिक आपकी बिल आ जाती है। And then multi tenancy. What is multi tenancy? कि जो आप रिसोर्सेज एक service provider से ले रहे हो वो रिसोर्सेज शेयर हो रहे हैं। उसने एक, मैं जैसे मैंने अभी एग्जांपल दी थी, उसके पास एक सर्वर है जिसमें एक टेराबाइट की रैम है, उसी एक टेराबाइट में से आपको सिक्सटीन जी बी दे रहा है, दूसरे कस्टमर को उसी में से टेन जी बी, ट्वेल्व जी बी दे रहा है, किसी को सिक्स थर्टी टू जी बी दे रहा है। ये एक ही सर्वर है जिसकी रैम शेयर हो रही है वर्चुअल एनवायरनमेंट के थ्रू।
आपको तो पता नहीं लगता, आपको लगता है कि ये मेरा ही सर्वर है, लेकिन इस सर्वर को बहुत सारे कस्टमर्स यूज कर रहे हैं। उन कस्टमर्स को यहाँ पे हम टेनेंट्स कहते हैं। जैसे एक बिल्डिंग होती है, उसको हम किराए पे देते हैं, तो मुख्तलिफ कस्टमर्स जो भी वहाँ पे टेनेंट्स होती है वो उसमें से डिफरेंट आइटम्स को ले लेते हैं। उसमें दस कमरे हैं तो आप एक कमरा लेते हो किराए पे, बाकी दूसरे यूजर्स को मिल जाता है। इसी तरह यहाँ पे भी है, आप इसको एक कंसिडर करो, एक सर्वर को एक बिल्डिंग, उसमें डिफरेंट रूम्स हैं, एक रूम आपको मिल गया सिक्सटीन जी बी का जैसे रैम है, तो दूसरा दूसरे को मिल जाएगा। तो that is called multi tenancy, different tenants, different users can access these resources. जो शेयर्ड रिसोर्सेज है वो डिफरेंट यूजर्स access कर पाते हैं। नाउ लास्ट में हम देखेंगे cloud computing के कुछ Attributes. तो इसके कुछ Attributes क्या है, इसमें पहला जो है है मैसिव रिसोर्सेज। यहाँ पे जो रिसोर्सेज है ऐसा लगता है they are unlimited, though they are not unlimited. जितना आपकी डिमांड है उससे ज़्यादा है, जितने यूजर्स की डिमांड है उससे कहीं ज़्यादा है। वहाँ पे मैसिव रिसोर्सेज है, आपको कभी भी ना नहीं मिलेगा कि आपको इतना बड़ा सर्वर चाहिए और वो अवेलेबल नहीं है, तो ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं है। उसके अलावा on-demand स्केलेबिलिटी है, जैसे आपकी नीड उसके मुताबिक स्केल अप स्केल डाउन कर सकते हो। थर्ड इसमें है ubiquitous access है, डेटा जो भी है anywhere any time any device access है, जहाँ पे आप चाहो वहाँ से इसको access कर पाते हो। उसके अलावा data sharing, enterprise level collaboration आप कर सकते हो, क्योंकि आप सर्वर यूज़ करते हो, आप डेटा शेयर कर सकते हो इजीली। जैसे अभी आप देखते हो, आप गूगल की एक सर्विस यूज़ करते हो, गूगल ड्राइव, वहाँ पे आप कोलैबोरेशन कर सकते हो, डेटा को शेयर कर सकते हो, डिफरेंट यूज़र्स उसको ऐड कर सकते हो, उसको अपडेट कर सकते हैं एट अ टाइम। तो ये सारा cloud के थ्रू ही पॉसिबल है। इसमें जो एक और है that is self healing, और यहाँ सेल्फ हीलिंग का मतलब है सेल्फ रिकॉन्फिगरेबल। आप अगर फेलियर हो गया तो सेल्फ हील हो जाता है, आप ऑटोमेटिक बैकअप रेस्टोर कर सक, रख सकते हो, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे पॉसिबल है। एंड सिक्स्थ है कि एनहेंस्ड यूज़र एक्सपीरियंस हमको यहाँ मिल जाता है। तो यूज़र जो है सिंपल ब्राउज़र के थ्रू ये सारी सर्विसेज को access कर पाते हैं। उनके इसके लिए उनको किसी एक बड़े सर्वर को कॉन्फ़िगर करने की ज़रूरत नहीं है, आप ब्राउज़र के थ्रू access करो, ये सारी सर्विसेज आपको मिल जाएंगी। तो अब लास्ट में वो ये इसको समराइज करते हैं। तो cloud क्या है? Cloud computing is an umbrella term, ये एक बड़ी टर्म है जिसके नीचे बहुत सारी डिफरेंट छोटी छोटी टर्म्स लगी हुई है। तो इसके थ्रू हम जो internet based development and services हमें मिल जाती है इसको हम cloud कह सकते हैं। ये सारी services, computational power, networking, broadband, ये सारी आपको कहाँ से मिलती है? इंटरनेट के थ्रू। तो ये एक कह सकते हैं। तो इसके अलावा इसमें डिफरेंट Characteristics है, रिमोटली होस्टेड होता है, जो सर्विसेज डेटा हमारे पास है, हमारे पास नहीं रहता है, कंपनी के पास नहीं रहता है, cloud provider के पास रहता है। अगर इंडिया में कोई कंपनी है तो उसका जो cloud provider वो अमेरिका हो सक अमेरिका में होस्ट हो सकता है, जैसे हमारे पास गूगल है, अमेज़न है या दूसरी सर्विसेज है। इसी तरह ubiquitous access है, एनीवेयर एनी टाइम access है, और कमोडिफाइड है। जैसे कमोडिटी को हम लेते हैं, किसी दुकान में जाते हैं, गैस सर्विस, इलेक्ट्रिसिटी सर्विस, जितना हम लेंगे उतना ही पे करेंगे। मैं अगर किसी गैस वाले के पास जाऊंगा, एक सिलेंडर लाऊंगा तो उसी को पे करूंगा, तो अगर मैं चार सिलेंडर चाहता हूं तो चार को पे करना पड़ेगा। That is commodified utilitarian access. जैसे यूटिलिटी हम खरीदते हैं उसी के मुताबिक हम इन सर्विसेज को खरीद सकते हैं। तो ये था ब्रीफ introduction, cloud क्या है, cloud में हमें क्या मिलता है, इसके Benefits क्या है, ज़रूरत क्या है इस cloud की, तो ये सारा हमने इसमें कवर किया। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम इसको आगे बढ़ाएंगे कि cloud की हिस्ट्री देखेंगे या और बाकी चीज़ें जो इसमें आते हैं, और फिर हम प्रैक्टिकल का जो cloud service providers है, जैसे हमारे पास गूगल है या एजोर है माइक्रोसॉफ्ट का या अमेज़न का AWS है, या इसके अलावा भी बहुत सारे service providers हैं, उसमें से चंद की एग्जांपल देखेंगे आगे जाके कि cloud में हम एक्चुअली कैसे रिसोर्सेज को लेते हैं, उनको रिलीज़ कैसे करते हैं, कॉन्फ़िगर कैसे करते हैं, उनको यूज़ कैसे कर सकते हैं, तो वो हम आगे जाके देखेंगे। Thanks for watching, और आज के लिए इतना ही। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।